हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं को पंचांग के विशह में भी जानकारी देंगे और ये भी बताना चाहेंगे कि ये जो दैनिक राशी फल है और पंचांग दोनों दिनांक 10 जन्वरी संद दोहजार बाइस दिन संवार संबत दोहजार अठटर के हैं हिंदी का महीना चल रहा है पौश का महीना पक्ष चल रह मेंगे मीन और चंद्रमा आज प्रहत आठ बच्कर 10 कplease में प्रिवेश करेंगे मीन रासी से निकल करके राहूकाल का समय रहेगा प्रहत आठ बच्कर 31 क्षी और प्रहत नौ बच्कर Simply मिन मिनट तक अभिजीत मूर्थ का समय रहेगा दो बहर बारे बचकर दस मिनट से लेकर दो बहर बारे बचकर अठावन मिनट तक और इस अभिजीत मूर्थ के बताए हुए समय में आप अपना कोई भी शुबकार्य संपन आज कर सकते हैं सातियों पराते आठ बचकर उन्चास मिनट पर पंचक आज समाप्त हो जाएंगे आज के दिन श्री दुर्गा अश्टमी भी है और महारोद्र वरत भी है तो ये थी जानकारी पंचांग के विशे में अब करेंगे आपके साथ चर्चा आपके देनिक राशी फल को ले करके औ और आप अपने सभी कार्यों को पूरा करने में सक्षम रहेंगे घरेलू मोर्चों पर कुछ बदलाव की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है आपकी इंकम में पढ़ुत्री होने की कुछ संभावना दिखती है नियमित व्यायाम करना आप प्रारम कर सकते हैं ये भी आपके स्वास के लिए उत्तम रहेगा उपाय आप क्या करें किसी सपेरे को साप को दूद पिलाने के लिए पैसा आप दे दें आपके नौकरी या व्यापार के लिए ये काफी शुब उपाय रहेगा शुबंक आपके लिए है आज साथ और शुब रंग आपके लिए है अगर इसको शुरू करने की आवश्यक्ता है बस चीजें अपने आप इस्वते ही आसान होती चली जाएंगी किसी पृतियोगिता के लिए कठिन परिश्रम करते आप नजर आएंगे और अगर आपने कठिन परिश्रम किया किसी पृतियोगिता में एपियर होने के लिए बैठ में लेकर चितकबरे कपड़े में बांध ले और अपने पास रखें आपका स्वास्त बहतर रहेगा शुब अंक आपके लिए अठारा है आज शुब रंग आपके लिए आज भूरा मिथुन राशी यानि के जैमनी साइन लोन के लिए प्रियासरत जो आप में से जातक हैं उन दूसरे का ध्यान रखेंगे फिटनेस के लिहाज से कुछ कारगर कदम उठाए जाने की उमीद भी बन रही है आपके दोरा उपाय क्या करना है शिवलिंग पर जल चड़ाने से पारिवारी खुशियों में व्रद्धी होगी शुब अंक आपके लिए है आज आठ और दू मोर्चे पर थोड़े समय के लिए पैसे की तंगी को लेकर थोड़ा तनाव जरूर दिखाई देता है अपनी पहले की गल्कियों से सबक लेने का तरीका आपके लिए काफी अच्छा साबित हो सकता है यह एक्सपिरेंस आपके काम आ सकता है आज के दिन उपाय आपने क करना है सफेज चंदन का तिलक अपने मस्तिष्ट पर लगा करके घर से निकलेंगे तो सारे कार्य आपके पूरे होंगे और स्वास सापका बहतर रहेगा शुब अंका आपके लिए है छे और शुब रंग आपके लिए है आज हरा सिंग राशी यानिके लियो साइन साथियो आपके पेशेवर मोर्चे पर सफलता आपको अगर हांसिल करना चाहते हैं आप जिसके लिए आपके प्रियास जारी रहेंगे प्रियास आप करेंगे भी और अगर आपने अपने तार्गेट पर नजर बना करके उसी के नुसार प्रियास किये तो आपको सफलता भी हांसिल ह आर्थिक मोर्चों पर संपन रहेंगे आप और कोई महगा सामान खरीदने में भी सक्षम रहेंगे आज सामाजिक मोर्चे पर भी काफी सक्रिय रहने की संभावना है उससे आपके मान संभान में भी व्रद्धी होती दिखाई देती है उपाय आपने करना है इस्त्रियों का आदर सम्मान करें एवं उनकी भावनाओं को बिल्कुल भी ठेस ना पोचाए फैमिली लाइफ अगर आप अपनी अच्छी रखना चाहते है यही आपके लिए शुब उपाय रहेगा शुब अंका आपके लिए है आज पांच और शुब मैं ख़क प्रीयास आपके लिए और अपने सपनों के जो अपने घरवाले हैं आपके लिए कटिन रहेगा प्यार व्यक्त करने में आपकी अनिष्छा से सबकुछ व्यक्त हो जाएगा ना चाहते हुए भी इस सिती से बचने का प्रयास आप करेंगे स्वास्त आपका संतोष जनक आज के दिन बना रहेगा उपाय आपने करना है तंदूर में मीठी रोटी बनवा करके कुत्ते को खिलाएं अपने हातों से आपके रोजगार या व्यापार मे आपकी उन्नती होगी शुवंक आपके लिए है चार और शुवरंग आपके लिए है आज मजेंटा तुलाराशी यानि के लिपरासाइं किसी करीबी इंसान के साथ रोमेंस के पल रहने वाले हैं आपके रोमेंस के पल बिताएंगे आप ऐसी संभावना है अपने लक्ष के पिरती भी एकागरता कायम रखने में भी आप पुरूरूप से सक्षम रहेंगे किसी से प्रभावित होकर अपने स्वास्त की और भी अधिक ध्यान देंगे व्यायामादी भी शुरू कर सकते हैं उपाये आप कर सकते हैं आज के दिन सोते समय एक तामे के पात्र में जल प्रभाद हैं ये सेहत के लिए बहुत शुब उपाये रहेगा शुबंक आपके लिए है आज 6 और शुबंक आपके लिए है आज सफेद विरिश्चिक राशी यानि के स्कॉर्पियो साइन साथियों आपके कारेस्थल पर कोई परिशान करने वाला आपका कोई सहयोगी सहक आपकी कर्याशी कर्मी जो आपके साथ कार्रे करता है आपका समय लेकर आपकी दिन चर्याद को प्रभावित कर सकता है अनावश्चक रूप से आपकी कलातमक्ता का कोई पार्खी मिल जाने की वी आजने संभाव आपकी कोई टेलेंट को पहचाने वाला मिल जाए जहां तक आपके करीयर का सवाल है आप मध्यमगती से अपने प्रियास करते रहेंगे चलते रहेंगे आगे की ओर लेकिन इसमें क्या होगा कि आपको जो आपका लक्षे प्राप्त करने की जो आपका एम है उसमें थोड़ा तेरी हो सकती है उपाए बाहर जाने के समय केसर या हल्दी का तिलक मस्तिश्क पर अवश्य लगाए नाभी पर लगाए आपके आर्थिक सिती में सुधार होगा इससे शुब अंक आपके लिए है आज आठ और शुब रंग आपके लिए आज लाल धनु राशी यानिके बताना चाहते हैं कि जहां भी आप कार्या करते हैं व्यापार में है या रोजगार में आज आपके जो सहकर्मी या जो आपको असिस्ट करते हैं या आपके साथ कार्या करते हैं वो आपके कार्या में मदद करने से आपके जो कार्या का प्रेशर है उसको कम करेंगे कम होगा उनकी हेल्प से और आपको काफे रिलीफ फील होगा और कोई अगर सौधा कोई कर रहे हैं आप किसी प्रकार का तो वह भी अपने फेवर में करने के लिए आप उसमें अपनी पूरी ताकत लगा देंगे ताकि वो जो सौधा है आपके पक्ष में हो आपके मन में बसी किसी के पिर्ती चाहत उसको प्रभावित करने के लिए काफी नहीं होगी उसके लिए आपको आगे आना पड़ेगा और ये एक बहुत अच्छी चीज है कि आज के दिन स्वास जो है उसको लेकर के आप काफी सचेत रहेंगे साफधान रहेंगे और आपका ध्यान अपने स्वास की और कुछ अधिक रहेगा अपनी फिटनेस की और उपाए आज के दिन बनता है आपके लिए दूद एवं दही का सेवन करेंगे तो ये भी आपके स्वास के लिए बहुत हितकर है शुब अंक आपके लिए है आज एक और शुब रंग आपके लिए हलका लाल तो देखिए जहां तक शिक्षा प्राप्ति का प्रिशन आता है छात्रों के लिए प्रणाम आपके अनुकूल रहने की पूरी-पूरी संभावना बन रही है सामाजिक तोर पे आपको जो आप किसी को या आपके पास कोई अगर सलह लेने के लिए आता है आपसे तो उससे आपके मान सम्मान में व्रद्धी होगी जो आप सलह उसको देंगे किसी को भी बिना किसी समस्या के आप से अगर कोई लोन लेने आता है तो आप बिना किसी समस्या के लोन देने में सक्षम रहेंगे और किसी का सकारात्मक व्यभार आज आपको काफी प्रभावित भी कर सकता है उपाये आपने करना है मात्रुगा जी के मंदर में परशाद चढ़ा कर गरीबों में बाटे ऐसा करने से परिवारिक जीवन पहतर होगा शुब अंक आपके लिए है नौ और शुब रंग आपके लिए है गुलाब गुलाल मतलब जो गुलाबी रंग होता है कुम राशी यानि के एक्वरियस था हैं तो देखिए साथियों आप रोजगार में हैं या व्यापार में जहां पर भी हैं आज आपकी कुछ जिम्मेदारियां बढ़ने की संभावना दिखाई दे रही है सामाजिक मोर्चे पर भी कोई आप को फॉलो कर सकता है जो की बहुत अच्छी बात है लोग अगर आप से कुछ सीखते हैं और उसको अपने जीवन में उतारते हैं तो ये तो एक बहुत अच्छी बात है परिवार में किसी संपत्ती के मामले को ले करके थोड़ा सा वाद विवाद हो सकता है किसी सदस्य के साथ किसी की गलस सलहा आपके लिए नुकसान दे साबित हो सकती है आप किसी की सलहा पर आज कारने ना करें उपाय आपने करना है ताबे के बरतन में राद भर रखा हुआ पानी सुभा प्राते पीने से स्वास के लिए ये लापकारी रहेगा शुब अंका आपके लिए है आज दो और शुब अंका आपके लिए हलका गुलाबी अन्तुमें मीन राशी यानि के पाईसिस साई तो बताना चाहेंगे साथियों के मानसिक तोर पर इस पश्टता और जुनून बनाए रखने के लिए आपको थोड़ा इसका आवश्रकता रहेगी ध्यान भी रखना है आपको कि ये चीज़ मेंटेन रहे जिन लोगों को किसी से वित्यव मिदद की जरूत है उनका काम आज पूरा होता दिख रहा है गरलू मोर्चे पर कोई सुखत और आश्च्रे जनक समाचार आपको मिल सकता है किसी के साथ प्रेम संबंद में पढ़ने के भी संकेत है किसी से आखे चार भी आज आपकी हो सकती है उपाए हल्दी की गांट, केसर, पीला चंदन और पीली दाल इसका अधिक सेवन करें अपने खाने पीने में स्वास के लिए उत्तम उपाए है शुवंक आपके लिए है आज चार और शुवरंग आपके लिए है आज हलका नीला तो मेरे प्रियसाथियों ये था आप बारे राशियों के जातकों का मेश राशी से लेकर मीन राशी तक के जो जातक है उनका दैनिक राशी फल जो की पूर्टया ग्रह गोचर की वरतमान इस सिती पर आधारित थाई और इसके माध्यम से हमने आपको ये बताने की कोशिश की है कि आज का दिन आपका कैसा रहने वाला है लेकिन समय आगया है प्रियसाथियों कि अब हम अपने सभी आप प्रियस शुरोताकणों से इजाज़त लें और अपनी वानी को विराम दें तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद जै माता दी